नमस्कार साथियों, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel crack HP competition पर। जैसा मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि अ, मैं मेडिकल के टेट की जो है वो आपके लिए वीडियो लेके आऊँगा, आंसर की लेके आऊँगा। तो आपके सामने जो है वो आपकी स्क्रीन के ऊपर सीरीज़ बी है। मेडिकल का टेट जो है वो आज था 7 अगस्त 2022 को। इसकी मैं आंसर की आपके लिए ले, लेके आया हूँ। सबसे पहले हम Psychology और Gk section देखेंगे, उसके बाद जो हम बाकी सेक्शंस के ऊपर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 1 आपकी स्क्रीन के ऊपर, which of the following method is best in changing the undesirable behaviour of the students. तो गाइज ये आपका हो जाएगा to identify the causes of undesirable behaviour and manage remedial steps. तो गाइज ये जो है वो आपका पेडागॉजी बेस्ड क्वेश्चन है। नेक्स्ट है question number 2, which of the following is correctly arranged. तो सबसे पहले आपकी एनकोडिंग होती है, फिर स्टोरेज होती है, फिर जो है वो रिट्राइवल होता है ज़रूरत पड़ने पर। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3, alexia is which type of learning disability. तो गाइज मैंने आपको अपनी वीडियोस में बार बार बताया था कि एलेक्सिया जो है वो आपका रिलेटेड है रीडिंग से, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। Question number 4, which of the following methods is considered the most scientific and objective method of studying behaviour. तो बिहेवियर स्टडी करने का सबसे अच्छा मेथड माना जाता है आपका एक्सपेरिमेंटल मेथड को। ऑप्शन नंबर बी के साथ हम चलेंगे। क्रिएटिव स्टूडेंट्स जो हैं वो कन्वर्जेंट थिंकर्स होते हैं, option number A. Question number C, question number 6 जो है, according to McDougall basic instinct curiosity is related to which emotion. तो ये जुड़ी होती है आपकी वंडर से, हैरानी से। ऑप्शन नंबर सी के साथ हम चलेंगे। Question number 7, scope of study of child development is. तो गाइज ये आपका हो जाएगा option number D, all of the above, ये भी होता है। Study of different stages, stages of child development भी रहता है, study of effects of environment on child development भी रह-, रहता है, और स्टडी ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंसेस भी जो है वो आपका रहता है। Who is the father of experimental psychology. तो ये जो है आपके विल्हेल्म वुंट जो है इनको एक्सपेरिमेंटल Psychology के फादर माना जाता है। Question number 9, according to पियाजे the children are able to grasp the concept of object permanence and conservation in. तो ये जो है प्री ऑपरेशनल स्टेज में जो है इस चीज़ को पहचानना या, अ, इस चीज़ को पहचानने में सक्षम होता है, option number B. Question number 10, Watson and Skinner both contributed in which school of psychology. तो ये बिहेवियरिज्म व्यवहारवाद के स्कूल में जो है वो इन्होंने कंट्रीब्यूशन किया था। Option number D. Question number 11, development is a continuous and slow process according to which psychologist. तो ये जो है वो स्किनर ने कहा था। अ, आपने, अ, ऐसे पढ़ा होगा, अ, कि कंटिन्यूअस या स्लो प्रोसेस जो है वो किसने बोला है, तो वो बोला है आपका स्किनर ने। Question number 12, in which stage the intense and crucial socialisation takes place. तो ये जो है वो आपके एडोलेसेंस एज में जो है वो जटिल और गहन समाजीकरण का विकास जो है वो होता है। Question number 13, meaning of development of human values which are universal in nature is. तो इसका मतलब जो है वो आपका मैनिफेस्टेशन, अभिव्यक्ति जो है वो होता है। Option number D, who propounded the laws of learning. तो लॉज ऑफ लर्निंग आपको पता है आप दिए हैं थॉर्नडाइक ने। ऑप्शन नंबर सी के साथ हम चलेंगे। ईगो इज गाइडेड बाय, तो ईगो को जो गाइड करता है वो करता है आपको option number B, reality principle जो है वास्तविकता सिद्धांत जो है ये निर्देशित होता है। Question number 16, who said two children have no common abilities. तो ये आपका बोला है ऑप्शन नंबर ए हरलॉक ने।
Question number 17, project method of learning is useful for which stages? तो गाइज इसके साथ हम चलेंगे एडोलेसेंस, किशोरावस्था के लिए जो है वो सही हो सकता है, या फिर ऑल ऑफ दी अबव जो है इसमें थोड़ा सा मुझे कन्फ्यूज़न लग रहा है, बट स्टिल हम जो है वो आपका एडोलेसेंस के साथ जाएंगे या फिर आपका जो है वो ऑल ऑफ दी अबव हो सकता है, क्योंकि चाइल्डहुड और प्री चाइल्डहुड में भी आप प्रोजेक्ट के द्वारा जो है वो बच्चों को सिखा सकते हैं। इसके लिए जो है वो आपको एग्जैक्ट आंसर बाकी सारे मिलेंगे। इस क्वेश्चन में मुझे थोड़ा सा कन्फ्यूजन लग रहा है, अगर आपको एग्जैक्ट आंसर पता है तो मुझे आप जो है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। नेक्स्ट है Thurstone and Likert measurement is related to which of the following, तो ये आपके जुड़े हैं ऑप्शन नंबर बी एटीट्यूड के साथ। Next objective of evaluation is, तो इसका जो है all of the above, students को पास करना, ये देखना कि स्टूडेंट ने क्या सीखा है और स्टूडेंट्स की जो प्रॉब्लम्स हैं उनके बारे में पता लगाने के लिए ऑल ऑफ द अबव आएगा। क्वेश्चन नंबर 20 की मैं बात करूं, development of concepts is mainly a part of, ये जो है वो इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट का पार्ट होता है, option number A. Which of the following is the verbal test of intelligence, तो ये होता है आपका स्टैन, स्टैनफोर्ड बिने टेस्ट जो है वो उसको बोलते हैं, option number D verbal test है। Which psychologist described personality on the basis of traits, तो ये आपका जो है वो अल्पोर्ट ने आपका डिफाइन किया है ट्रेट्स के ऊपर। Question number 23, repeated association of undesired response with an aversive consequences refers to, ये रेफर होता है पॉजिटिव रीएनफोर्समेंट की ओर, option number A. Which of the following characteristics is related to effective counsellor, तो ये जो है सभी करेक्टरिस्टिक्स हैं, ऑथेंटिक, ऑथेंटिक हो वो, एम्पैथी हो उसमें, और जो है वो पैराफ्रेजिंग, उसको पैराफ्रेज करता हो, पैराफ्रेजिंग जो है वो रहे। Blank is defined as overlapping और disturbance of different memory traces on each other, तो इसका आपका आ जाएगा इंटरफेरेंस, अवरोध। Question number 26, which educationist give the idea of behaviourism in education system, तो ये आपका दिया है वाटसन ने, option number D. Escape learning is an example of instrumental conditioning based on negative reinforcement के ऊपर जो है वो आपकी एस्केप लर्निंग बेस्ड होती है, option number D. Cognitive therapy for the treatment of depression was proposed by, तो उसको प्रपोज किया है आपका एरॉन बेक ने, option number C. Which one of the following is not a type of intelligence was as, sorry, which of the following is not a type of intelligence as proposed by Gardner, तो इसने जो है वो आपका क्या नहीं दिया है, क्रिएटिव इंटेलिजेंस की बात नहीं की है, बाकी तीनों इंटेलिजेंस की जो है बात गार्डनर ने की हुई है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। A child having intelligence I Q, sorry intelligence quotient I Q between 55 to 70 will be categorized as, तो इसको माइल्ड मेंटल रिटार्डेशन जो है बोले, बोलेंगे हम। नेक्स्ट देखते हैं हम आपका जी question number 121, who is the present, who is at present the secretary general of NATO, तो ये जो है इसके सेक्रेटरी जनरल हैं Jens Stoltenberg, option number B के साथ हम चलेंगे। Question number 122, who wrote the book Kashmir a tragedy of errors, तो इसको लिखा है आपका तबलीन, तबलीन सिंह ने लिखा है। Question number twenty one twenty three, who is called the father of modern India? तो इसको बोला जाता है Raja Rammohan Roy, option number B. Next देखते हैं, in which district the Suhi fair is celebrated? तो ये आपका सेलिब्रेट होता है चंबा में, बड़ा फेमस है, सिर्फ लेडीज़ और बच्चे इसमें जाते हैं, जेंट्स को जाने की इसमें अनुमति नहीं होती है। Baner Khad is a tributary of which river? तो ये जो है वो आपकी ब्यास की ट्रिब्यूटरी है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखते हैं, which person from Himachal Pradesh become, became the chief justice of Supreme Court of India? तो मेहर चंद महाजन जो है वो सी जी आई बने थे सुप्रीम कोर्ट के। Who is the author of the book Lajo? तो लाजो जो बुक है वो आपकी लिखी है शांता कुमार जी ने, option number A. Who is the founder of social networking site Facebook? तो इसके जो फाउंडर हैं वो है मार्क जकरबर्ग जो हैं वो आपके फेसबुक के फाउंडर हैं। Kolkata is situated on the bank of which river? तो ये कोलकाता जो है वो हुगली नदी के किनारे जो है वो है आपका। Who signed the Shimla agreement from the side of Pakistan? तो ये था आपका जुल्फिकार अली भुट्टो ने साइन किए थे, और दूसरी साइड थी आपके भारत के कौन थे वो आप कमेंट करके जो है मुझे बताएंगे। Who founded the Guler prince princely state? तो ये जो है वो आपका राजा हरिचंद ने जो है इसकी स्थापना की थी। Who were the earliest inhabitants of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के प्राचीनतम निवासी किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है कोलों को, option number A. What is the ancient Mainak mountains called now? तो जो पुराने मैनाक पर्वत हैं उनको बोला जाता है आपका शिवालिक की पहाड़ियाँ, option number C. Which city is known for mushroom production? तो मशरूम प्रोडक्शन के लिए आपका जाना जाता है सोलन को, option number A. Who is the author of the book Himalayan art? Himalayan art लिखा है आपका जेसी फ्रेंच ने, option number D. Who organise the movement against the Raja of Mandi in 1909? तो ये आपका ऑर्गेनाइज किया था शोभा राम ने, इन्होंने जो है आंदोलन संगठित किया था, option number B. What was the title given to Kullu Nati on twenty sixth of October 2015 in which 10,000 people participated? Pride of Kullu जो है वो इसको टाइटल दिया गया है, option number C. Who is the who is at present the C G I sorry chief justice of Himachal Pradesh high court? तो ये जो है वो आपके अमजद अहतेशम सईद जो हैं वो आपके चीफ जस्टिस हैं। To whom did the Mughal emperor Akbar grant Kangra as jagir in 1572? तो बीरबल को जागीर के रूप में कांगड़ा जो है वो अकबर ने दे दिया था। In which year was the protection of women from domestic violence act passed? ये 2005 में आपका पास हुआ था। According to the constitution of, according to, to the constitution India is a union of states है, ऑप्शन नंबर बी राज्यों का एक संघ है। Whom did the people of India Indus valley worship? उन्होंने पूजा की थी पशुपति भगवान, जिनको कि शिव भगवान भी बोला जाता है, ऑप्शन नंबर ए के साथ हम चलेंगे। मैकमोहन लाइन जो है वो किसको सीमांकन करती है? इंडिया चाइना, फिर इंडिया तिब्बत का जो है तिब्बत चाइना ने ऑक्यूपाई करा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर डी के साथ हम जाएंगे, इंडिया और China. When is Himachal day celebrated? तो 15 अप्रैल को सेलिब्रेशन किया जाता है इसका, फिर ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे हम। Who is the founder of Ryotwari settlement in India? तो रायतवाड़ी सेटलमेंट के फाउंडर हैं आपके Thomas Munro, option number A. Where is Greenwich located? Sorry थोड़ा सा आपका स्किप हो गया। Question number 146, where is Greenwich located? तो ग्रीनविच आपका इंग्लैंड में है, United Kingdom UK. Option number D. Who was the first chief minister of Himachal Pradesh? Doctor Y S Parmar. Option number B के साथ हम चलेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, Make in India programme has adopted one of the following as its logos. तो लोगो जो है वो लायन है। Option number A. In which year was the Indian national flag adopted? ये 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अडॉप्ट किया गया था। Option number B. Which country gives the Magsaysay award? Magsaysay award आपका फिलीपींस देता है। ऑप्शन नंबर ए के साथ हम चलेंगे। तो गाइस जो साइको और जीके के मैंने आंसर बताए हैं वो टोटली एग्जैक्ट हैं, सिर्फ एक क्वेश्चन को छोड़ के जिसमें मुझे थोड़ा सा डाउट लग रहा है। अगर आपको आंसर पता है तो मुझे कमेंट करके बताइए। बाकी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने चैनल के साथ बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और बाकी पार्ट की वीडियो मैं आपके लिए बहुत जल्द लेके आ रहा हूँ। तब तक इस वीडियो को देखिए और मुझे कमेंट करके बताइए कितने आंसर जो हैं वो आपके सही हो रहे हैं। Thank you, have a nice time.